तो Uttarakhand की खबरों के संगम अपना Uttarakhand में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ Kavendra Chauhan हूं। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। Uttarakhand में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। नैनीताल से पूर्व विधायक और महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष सरिता आर्य अपने बगावती सुर के बाद अब बीजेपी में शामिल हो गई हैं। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने उन्हें देहरादून में पार्टी की सदस्यता दिलवाई है। इस दौरान मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी मौजूद रहे। सरिता आर्य के साथ ही कांग्रेस महिला प्रदेश उपाध्यक्ष रेखा बोरा गुप्ता और वंदना गुप्ता भी बीजेपी में शामिल हो गए। वहीं सरिता आर्य को कांग्रेस पार्टी ने सभी पदों से हटाते हुए छह साल के लिए निष्कासित भी कर दिया है। प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीख घोषित हो गई है। आचार संहिता लागू होने के बाद पुलिस प्रशासन भी मुस्तैद हो गया है। मतदाताओं को बिना भय के मतदान कराने के लिए पुलिस फोर्स गांव-गांव जाकर फ्लैग मार्च निकालकर लोगों को शांतिपूर्ण तरीके से मतदान किए जाने की अपील कर रही है। साथ ही कोरोना गाइडलाइन पालन किए जाने की भी लोगों से अपील की जा रही है। मंगलौर कस्बे में स्थानीय पुलिस फोर्स के साथ सीआरपी, महिला बल और आईटीबीपी फोर्स ने कस्बे में फ्लैग मार्च निकाला।
विधानसभा चुनाव के दृष्टिगत हम आज कस्बा मंगलौर में ये फ्लैग मार्च एरिया डोमिनेशन के लिए कर रहे हैं। इसमें हमने अपने कस्बे के मदानपुरा, पठानपुरा, मलकपुरा, भंडा चौक, ईदगाह रोड और ये पूरे कस्बे में इसका फ्लैग मार्च किया है। इसके बाद हम यहाँ से आगे के जो गांव पड़ते हैं, मुडलाना और हमारा गादारौना, फिर हम कस्बा लंढौरा में भी फ्लैग मार्च करेंगे। ये कार्रवाई हमारी देर शाम तक चलती रहेगी।
प्रदेश की सियासी गर्माहट के बीच प्रदेश में कोरोना का ग्राफ तेजी से अपना असर दिखा रहा है। लगातार बढ़ रहे रैपिड पॉजिटिव मरीजों की तादाद के इजाफे ने स्वास्थ्य महकमे के माथे पर चिंता की लकीरें बढ़ा दी हैं। इस मामले को लेकर काशीपुर प्रशासन भी अलर्ट मोड में पहुंचकर रैपिड टेस्ट के दायरे को बढ़ाकर कोरोना को कंट्रोल करने में जुटा हुआ है।
पिछले काफ़ी दिनों से Uttarakhand के साथ साथ हमारे ब्लॉक काशीपुर में भी कोविड बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इसको देखते हुए सभी बॉर्डरों पर बहुत सख्ती कर दी गई है और पूरा दिन 12 घंटे वहाँ पर हमारी टीम मौजूद रहती है जो कि आरटीपीसीआर और एंटीजन की पूरी सुविधा दे रही है। वहाँ पे रैपिड चेकअप हो रहे हैं।
हर जितने भी वहाँ पर पब्लिक आती है हमारी आउटसाइडर से, उनकी सेकेंड डोज चेक होती है। जिनकी सेकेंड डोज नहीं लगी है वहीं पे वैक्सीनेशन की सुविधा है, हाथों हाथ उनको वैक्सीनेशन किया जा रहा है। जहाँ तक निर्वाचन का भी अब समय आ गया है, जितने हमारे निर्वाचन के उनके लिए हमारे बूथ्स में जितने जितनी जगहों पर सेकेंड डोज फर्स्ट डोज की वैक्सीनेशन नहीं हुई है वो भी हम पूरी तरीके से कर रहे हैं, क्योंकि किसी तरीके से भी कोविड से हमने बचना है। सेकेंड लहर में हमारे देश का बहुत नुकसान हुआ है, बचाने के लिए हम लोगों ने वैक्सीनेशन पे काफ़ी जोर दे रखा है।
आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रभारी दिनेश मोहनिया की तरफ से मैनिफेस्टो टीम का गठन किया गया, जिसमें अध्यक्ष समेत पूरे प्रदेश से चौदह सदस्यों को स्थान दिया गया है। पार्टी की प्रदेश मैनिफेस्टो टीम के सदस्य और प्रवक्ता हेमा भंडारी ने जानकारी देते हुए बताया है कि मैनिफेस्टो टीम में कर्नल सुनील कोटनाला को अध्यक्ष बनाया गया है। उनके साथ चौदह सदस्यों की टीम मिलकर Uttarakhand नवनिर्माण के संकल्प को पूरा करेगी। जल्द ही कार्यकारिणी की बैठक बुलाई जाएगी, जिसमें प्रदेश से लेकर विधानसभा के मुद्दों को कमेटी में रखा जाएगा और विस्तृत चर्चा के बाद इन मुद्दों को मैनिफेस्टो में रखा जाएगा। जनता से राय लेकर ही पार्टी आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए अपना मैनिफेस्टो बनाएगी।
कल हमारे प्रदेश प्रभारी दिनेश मोहनिया जी द्वारा एक लिस्ट जारी हुई है पंद्रह लोगों की, जिसमें अध्यक्ष हमारे सुनील कोटनाला जी हैं, कर्नल सुनील कोटनाला जी, और उनके साथ में चौदह और मेंबरों को लिया गया है जो मैनिफेस्टो कमेटी में है। और इस ये इस कमेटी का ये काम होगा कि जो भी मैनिफेस्टो तैयार होगा वो जनता की राय लेके होगा, जनता के बीच में जाके ये कमेटी जाएगी अपनी टीमों के साथ और सभी के विचार लेगी और सभी तरह की विचारों के बाद सबके विचार हमारा आम आदमी पार्टी का मैनिफेस्टो तैयार होगा।
आचार संहिता लागू होने के साथ ही प्रशासन की तरफ से निष्पक्ष और शांतिपूर्ण चुनाव कराए जाने को लेकर कवायद शुरू हो गई है। जोशीमठ में स्थानीय प्रशासन ने पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्स आईटीबीपी के साथ मिलकर जोशीमठ मुख्य बाजार में फ्लैग मार्च निकाला। इस दौरान प्रशासन ने आम जनता को कोविड नाइन्टीन का पालन करने के प्रति जागरूक किया है। कोरोना की रोकथाम के लिए शुरू किए गए वैक्सीनेशन कार्य को एक साल पूरा होने की खुशी जाहिर करते हुए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र दिनेशपुर के डॉक्टरों ने कहा कि वैक्सीनेशन का एक साल पूरा हो चुका है। वहीं इस दौरान लोगों से अपील करते हुए कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहनना, साबुन से बार-बार हाथ धोना जरूरी है। इसके अलावा भीड़-भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचें। इस दौरान प्रभारी चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर प्रदीप पांडे ने कहा कि दिनेशपुर क्षेत्र में नब्बे प्रतिशत से ज्यादा लोग वैक्सीनेशन की डोज ले चुके हैं। इसके अलावा पंद्रह से अठारह साल के बच्चों को वैक्सीनेशन जोर शोर के साथ लगाया जा रहा है।
एक साल पूरा हो गया है। इसमें मैं सबको बधाई देना चाहता हूँ और कहना चाहूँगा कि अधिक से अधिक संख्या में लोग आएँ और वैक्सीन लगवाएँ।
ये दो साल के अंदर।
हमारे क्षेत्र में 90 प्रतिशत लोगों को वैक्सीन लग चुकी है, प्रथम डोज, और द्वितीय डोज का भी चल रहा है, उसमें भी अधिकतर लोगों ने लगवा लिया।
क्या चरण चल रहा है और कितना हो गया है?
इसमें भी काफ़ी तीव्र गति से जी।
लालकुआं में आदर्श आचार संहिता और कानून व्यवस्था का सख्ती से पालन कराने के लिए लालकुआं पुलिस क्षेत्राधिकारी शांतनु पाराशर ने लाइसेंसी हथियार धारकों को चेतावनी दी है कि जल्द ही सभी लाइसेंसी हथियार धारक अपने हथियार कोतवाली में जमा करवा दें, नहीं तो पुलिस की ओर से उनके खिलाफ मामला दर्ज कर उनके लाइसेंस निरस्तीकरण की रिपोर्ट जिलाधिकारी को भेजकर कार्रवाई की जाएगी, जिसके लिए रिपोर्ट तैयार की जा रही है। उन्होंने कहा कि चुनाव में किसी तरह की दखल न हो, इसके लिए अराजक तत्वों पर भी नजर रखी जा रही है।
क्षेत्र में हमने व्हाट्सएप के माध्यम से तथा अनाउंसमेंट के माध्यम से भी बता दिए गए जितने अपने लाइसेंसी शस्त्र धारक हैं, इनके द्वारा शस्त्र अपने कोतवाली में जमा करने हैं। तो इस संबंध में अभी कार्रवाई चल रही है और जमा की कार्रवाई ज़्यादातर लोगों ने पूरी कर चुके हैं, जो कुछ लोग रह गए हैं उनके खिलाफ भी अभी मतलब जमा जमा करने की कार्रवाई की जा रही है।
दर्शकों, भगवानपुर विधानसभा से बसपा प्रत्याशी सुबोध राकेश की तरफ से विधानसभा चुनाव को लेकर किस तरह की तैयारियां चल रही हैं और उनके परिवार के दो टुकड़े करने वाला विभीषण कौन है, इन सभी मुद्दों को लेकर सुबोध राकेश से खास बातचीत की हरिद्वार से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अजीम ने। क्या कुछ कहा सुबोध राकेश ने, आपको सुनवाते हैं।
हम इस इस वक्त भगवानपुर में हैं। News World India की टीम भगवानपुर पहुँची है। सुबोध राकेश जो बसपा से प्रत्याशी हैं उनके पास आई है। चुनाव की क्या स्थिति है उनसे बात करेंगे। सुबोध जी, चुनाव आयोग ने 22 तारीख तक चुनाव प्रचार पर रोक लगा दी है, कितनी चुनौती मान रहे हैं इस चीज़ को अब?
देखिए, चुनाव आयोग ने अगर रोक लगाई है तो हमारे बेहतर भविष्य के लिए लगाई है, हमारे भले के लिए लगाई है, इस क्षेत्र के आवाम के लिए लगाई है। हम उसका अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं कि अपने क्षेत्र के लिए, इस आम आदमी के लिए, अपने हिंदुस्तान के लिए, अपने प्रदेश के लिए चुनाव आयोग एक सख्त निर्णय लेकर आगे बढ़ रहा है। हम उनका निश्चित रूप से अभिनंदन करते हुए और आगे भी हमारा भी यही प्रयास है कि तमाम लोग इस महामारी से बचें, तमाम लोग इस महामारी की चपेट में जो पिछले साल आए हैं, बहुत बड़ा नुकसान हमारा जान माल का पिछले साल इस देश में हुआ है, उस व्यवस्था को कंट्रोल हम करें, उस व्यवस्था को मजबूती के साथ हम लेकर आगे बढ़ें, ऐसी विश्वास के साथ मैं अपनी आम आदमी से, अपने तमाम कार्यकर्ताओं से, सभी से आग्रह करता हूँ कि कोविड के नियमों का पालन करते हुए हमें आगे बढ़ना है, चुनाव भी लड़ना है। सारी परिस्थितियाँ एक सामने जो हमारे आ रही हैं उनको मजबूती के साथ उनका सामना करते हुए, सारी परिस्थितियों का सामना करते हुए चुनाव की जीत की तरफ हमें बढ़ना है।
सुबोध भाई, जहाँ तक मैं जानता हूँ राकेश परिवार एक बहुत ही प्यार था परिवार में, ऐसी क्या परिस्थितियाँ आई कि राकेश राकेश परिवार के दो टुकड़े हुए और 2017 में आपको अलग चुनाव लड़ना पड़ा, क्या परिस्थितियाँ रही, क्यों?
देखिए, इसका कारण है परिवार में, जैसे रामायण के समय में आपने विभीषण का सिस्टम देखा कि
विभीषण, आपने विभीषण का, विभीषण कौन है,
विभीषण है भगवानपुर विधानसभा में भी, हमारे इस व्यवस्था में भी विभीषण है। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि एक दोगला नेता है जो आज भारतीय जनता पार्टी, नाम देवेंद्र अग्रवाल है, और भारतीय जनता पार्टी के मंच पर बैठा है और कांग्रेस पार्टी की विधायक की कमान आज भी उसी के हाथ में है।
नाम क्या है सुबोध जी, नाम बताइए।
उसी दोगले नेता के कारण, उसी विभीषण के कारण मेरे परिवार में दरार पड़ी। और उनका मकसद है सिर्फ अपनी जेब भरना, उनका मकसद है अपनी तिजोरियां भरना। उनके ना तो उनको किसी परिवार से मतलब है, ना उन्हें किसी क्षेत्र से मतलब है, ना उन्हें किसी विकास से मतलब है, ना उन्हें किसी के सम्मान से मतलब है। वो मात्र एक ही मकसद के साथ आगे बढ़ता है और उसके जो भी इक्का दुक्का सिस्टम के लोग हैं कि उनकी तिजोरियां कैसे भरें। सुबोध राकेश 2017 में चुनाव लड़ा भारतीय जनता पार्टी से। मैं इन नेताओं से पूछना चाहता हूं जो उनके नाम से विधायक बने हैं, मैं उनसे सवाल करना चाहता हूं कि 2017 में विधायक बने, 2018 में, 2019 में कहीं माननीय मंत्री जी की बरसी नहीं हुई, 2017 में कहीं फूल नहीं चढ़ाए गए। हम पूछना चाहते हैं कि मात्र वोटों के लिए उनका इस्तेमाल कर रहे हैं। हम पूछना चाहते हैं कि पिछले साल उन्होंने बरसी करने का नाटक किया और अब की बार, अब की बार होगा, अब की बार देखना आप, अब चुनाव है, 7 तारीख में आने वाले हमारे माननीय मंत्री जी की बरसी का कार्यक्रम है। आज अब की बार देखना आप वोटों के लिए क्या ये राजनीति कर रहे हैं, क्या उनका सम्मान कर रहे हैं। 3 साल 2017 के बाद 2018, 2019, 2020 रिकॉर्ड दिखाइए, सोशल मीडिया चलता है, सबका रिकॉर्ड पड़ा है। अगर कहीं भी इन लोगों ने सम्मान के साथ अपने उस कद्दावर नेता, अपने उस पति का सम्मान किया हो जिसके माध्यम से विधायक बने बैठे हैं, मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं, अगर सुबोध राकेश की बात करें, 2017 से लगातार अपने बड़े भाई के सम्मान के लिए उनकी बरसी बनाने का कार्यक्रम अपने मंदिर में, रविदास मंदिर में करता हूँ। क्षेत्र के सर्व समाज के लोग आते हैं और मात्र राजनीति नहीं करता हूँ, ये श्रद्धा है, ये प्रेम है, ये अपने पिता तुल्य अपने बड़े भाई के प्रति मेरे अंदर सम्मान है, वो मैं लेके आता हूँ और जब तक जिंदा रहूँगा ये व्यवस्था बनी रहेगी।
लगता है, लगता है सुबोध जी का गुबार जो है निकल रहा है आज।
ये गुबार है, ये तो निकल रहा है, तो निकला भी है, लेकिन इस गुबार से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। वो तो मात्र व्यक्तिगत के सिस्टम के लिए जी रहे हैं। वो आज लोगों के सामने रोने धोने का ड्रामा कर रहे हैं। हम उनसे पूछना चाहते हैं कि ऐसा काम करते 7 साल में जो जनता जाकर खड़ी होकर कहती कि आओ हम तुम्हें विधायक बनाएंगे, रोने धोने की आवश्यकता कैसे थी? 2017 में भी रोने धोने का ड्रामा हुआ, अब की बार भी वही चल रहा है। अब नहीं चलेगा। जनता समझ चुकी है कि रोने धोने वाले नेता मात्र रोने धोने के लिए बने हैं, वो काम के किसी के नहीं है, वो व्यवस्था के किसी के नहीं है, वो सिस्टम को नहीं चला पा रहे हैं। सात साल में विकास के माध्यम से इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र की सम्मानित विधायक जी पूरी तरह फैल हो गई हैं, पूरे सर्व समाज, पूरा क्षेत्र।
विधायक जी विधायक जी फेल हो चुकी हैं। तो सुबोध राकेश जी का साफ तौर से कहना है कि सात साल से विधायक ममता राकेश जी पूरी तरह से फेल हो चुकी हैं और वो भगवानपुर के सिस्टम को नहीं चला रही हैं। इस बार भगवानपुर की जनता सुबोध राकेश पर विश्वास जता रही है। ये आने वाला वक्त बताएगा कि भगवानपुर की जनता सुबोध राकेश को भगवानपुर से विधायक बनाती है या तीसरी बार ममता राकेश को विधायक बनाती है। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, news world India, Haridwar, Bhagwan.
BJP से कैबिनेट मंत्री और वन मंत्री हरक सिंह रावत को पद से निष्कासित करने के बाद क्या हरक सिंह रावत कांग्रेस के लिए लकी चार्म बनेंगे? Uttarakhand में चुनाव आते ही राजनेताओं की अदला बदली पर क्या कहती है प्रदेश की जनता, इसी को जानने के लिए News World India की टीम ने लोगों की राय जानी है। इस दौरान क्या कुछ कहा यहाँ की जनता ने, आपको सुनवाते हैं।
नमस्कार, मैं निशा भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India. चुनाव आते ही सियासी उलट-पुलट चालू हो जाती है और इसी बात को मद्देनजर रख आप देख सकते हैं कि Uttarakhand में भी 14 फरवरी को चुनाव का आयोजन होने जा रहा है और इसी बात को मद्देनजर रख यहाँ पर बीजेपी कांग्रेस में फिर से अदला बदली का माहौल चालू हो चुका है। पहले कांग्रेस से बीजेपी में आए हरक सिंह रावत फिर से अब चुनावी चर्चा बन चुके हैं और अब वो बीजेपी छोड़कर कांग्रेस का दामन थामने के लिए फिर से तैनात हो चुके हैं। आपको बता दें, कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत वन मंत्रालय संभाल रहे थे और अचानक से बीजेपी ने उनकी इन 3 सीटों पर मांग करते ही उनको वहां से निष्कासित कर दिया है और अब वो कहीं ना कहीं हरक सिंह रावत कांग्रेस का दामन थामने के लिए तैयार हो चुके हैं। और इसी बात का क्या असर जनता पर भी पड़ रहा है, क्या चुनाव पर इसी बात का असर पड़ेगा, इसी बात को मद्देनजर रख हम लोगों से बातचीत करेंगे और जनता की राय जानेंगे कि इस बात को लेकर उनका क्या मानना है कि हरक सिंह रावत कैसे मंत्री थे और चुनाव आते ही उनका बदली का माहौल क्या पहले से चला आ रहा है या फिर कोई नई बात है। तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि 2022 विधानसभा चुनाव नजदीक है, 14 फरवरी को चुनाव का आयोजन है और उस बीच हरक सिंह रावत की इतनी बड़ी खबर आई कि उन्होंने उनको बीजेपी से निष्कासित कर दिया गया है, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
निष्कासित हो गए हैं वो बीजेपी से। मैं यही कहूंगी कि ये आजकल की सियासी चाल है बेटा, जहां पलड़ा भारी देखा वहीं का रुख कर लिया। आजकल ये बहुत ट्रेंड चल रहा है ये, क्योंकि ना ना तो मेरी कोई बीजेपी सहायता कर रही है, ना मेरी कोई कांग्रेस सहायता कर रही है, तो मुझे किसी का डर नहीं है, ना तो मेरी पेंशन बंदी है। हरक सिंह रावत जी के यहाँ कांग्रेस के उसमें मैं रोज जाती हूँ, लेकिन कोई भी मेरी किसी टाइप की भी ना सुनवाई नहीं हो रही है। तो इसलिए मैं ये सरकार से दरखास्त करना चाहती हूँ कि कम से कम हमारे दो बुजुर्ग लोगों की सुने तो सही कम से कम।
और हरक सिंह रावत जी का क्या है, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, बस उनका पलड़ा ये हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा। जनता को बेवकूफ बनाया जा रहा है या गुमराह किया जा रहा है बस।
तो आपको क्या लगता है कि 2022 विधानसभा चुनाव में हरक सिंह रावत की अदला बदली कोई बड़ा पहलू कर सकती है?
बड़ा तो मुद्दा उठेगा ही बेटा, ये तो उठेगा ही, क्योंकि जब चुनाव बिल्कुल नजदीक है तब तुम अल्टा पल्टी कर रहे हो। तो कांग्रेस में जब तुम इतना कांग्रेस भवन में आते थे तो अब बीजेपी में जाने की क्या जरूरत है? अब लात पड़ गई ना वहां से। तो मेरा तो कहने का मतलब ये है कि ये मत करो कि जहां वजन देखा वहीं, जहां वो देखा कि हाँ भाई यहाँ पे इस बार बीजेपी की जीतने की उम्मीद है तो बीजेपी को ही वो कर दो, सपोर्ट करो। ये नहीं होना चाहिए, जिस आप दल में हो उसी दल को सपोर्ट करना चाहिए।
कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत वन मंत्रालय संभाल रहे थे, इस पर आप क्या कहेंगे कि वो अपने कार्यकाल के दौरान किस तरह के मंत्री थे?
अब ये तो मुझे पता नहीं, क्योंकि मेरे को ना मैंने जाके जज किया उनको, ना मुझे पता है, क्योंकि हम तो छोटी, जब हमारी पेंशन नहीं लग रही तो अपना ही रोना खत्म नहीं हो रहा, तो उनको क्या देखूं बेटा मैं, ये बताइए ना मुझे। अब हम दो जने हैं, हम बुजुर्ग लोग हैं दोनों, ना तो हमारी पेंशन बन रही है। आज मैं धन जन योजना में गई तो वहां पे मुझे जवाब मिला कि आपका खाता ऑलरेडी खुला हुआ है, वो सिर्फ उन लोगों के लिए। अब इस टाइम मैं चाय बेच के गुजारा कर रही हूँ। मैं तो मोदी जी से दरखास्त करूंगी कि किसी तरह वो मेरी अपील तो सुने। मैं ये दरखास्त करना चाहती हूँ कि मैं चाय बेच के अपना गुजारा कर रही हूँ इस टाइम। चाय में आपको, आपने भी तो चाय बेची है, बेची है ना उन्होंने भी चाय, जैसा लोग कहते हैं। अब हमें पता नहीं कि उन्होंने चाय बेची है या नहीं बेची है, सुनने में आया है कि उन्होंने चाय बेची थी, तो उनको आम एक चौसठ साल की बुजुर्ग लेडी की आवाज सुनाई नहीं दे रही क्या? ये कहना चाहती हूँ मैं बस कि मेरी पेंशन बंधे किसी तरह, मुझे एक आवास योजना का मेरे लिए वो, हमें तो एक कमरा बहुत है दोनों बूढ़े बुढ़िया को, लेकिन सरकार कोई सुनवाई नहीं कर रही है किसी भी टाइप की।
तो जैसे कि इन्होंने बताया कि लगातार 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर सरकारों में अदला बदली पहले से ही चली आ रही है और लोगों से भी जानते हैं कि किस तरीके का माहौल 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर बना हुआ है।
पहले तो आपको ये बताना चाहता हूँ, ना मैं किसी चुनाव पे बोलने वाला हूँ, ना ही किसी पार्टी पे। माता जी की एक बात मैंने सुनी तो माता जी ने कहा कि मैं अभी मेरी विधवा पेंशन नहीं है और ये नहीं सॉरी जो वृद्ध पेंशन है, जो वृद्धा पेंशन है वो नहीं मिली। तो आप इससे ये समझिए कि हमारे देश में ये प्रॉब्लम अभी से नहीं है, क्योंकि हमारे देश का अमीर वर्ग का समाज कभी किसी को समान रूप से देखना ही नहीं चाहता। और दूसरा कि सब अतिरिक्त के चक्कर में पड़े हुए हैं, कोई रिक्त स्थानों की पूर्ति नहीं करता।
और पहली बात तो ये है कि मैं आप मीडिया के माध्यम से भी, आप मीडिया वालों को भी ये कहना चाहता हूँ कि आप चौथा स्तंभ है संविधान का, और यदि अगर आप सब ये बात नहीं करेंगे कि इतने हमारे अमीर लोग हैं, देखिए संसार में सब कुछ फ्री है, लोगों ने कीमत लगा रखी है।
अगर किसी की हेल्प कर देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा बेटा।
आप ये समझिए कि ये जो पेट्रोल है, ये खाद्य पदार्थ हैं, इस पे आपने कीमत लगा रखी है, क्यों?
मैं यहाँ से, आप ये देखिए।
मुझे ये समझाइए भाई। कीमत लगाने की आप आज आप पे पैसा है तो सब कुछ है, आप पे पैसा नहीं है, आप पे डायरेक्टली आप किसी भी कहीं पे भी चले आइए, कुछ काम नहीं हो सकता है। तो मैं ये बोलता हूँ कि हमारे एजुकेशन पे क्या किया है, मतलब कोई भी गवर्नमेंट है, मैं नहीं बोलता हूँ, और काम भी होता है तो दिखता है। आपने
तो आपके हिसाब से क्या लगता है कि 2022 विधानसभा चुनाव में क्या बदलाव आ सकता है?
देखिए, बदलाव तो ये है कि हमारे देश में एक भेड़ चाल है और एक ग्लैमराइजेशन है, और हमारे देश में लोग जब तक जागरूक नहीं होंगे कि हमें अपने गांव के लिए क्या करना है, तो देश की, देखिए मैं देश के लिए नहीं कर सकता हूँ, मैं सिर्फ अपने गांव तक ही सोच के अपने लेवल तक ही कर सकता हूँ। तो मुझे अपने गांव पे ध्यान रखना चाहिए। हम सब क्या करते हैं, बाहर शहर में निकल जाते हैं, बोलते हैं ऐसा डेवलप होना चाहिए। ये लोगों की मेंटालिटी बहुत गलत है, क्योंकि जब लोग ही सही नहीं होंगे तो सरकार उनको कहाँ से सही मिलेगी। जैसी राजा जैसी प्रजा वैसी राजा।
चलिए अब और लोगों से भी जानते हैं कि 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर किस तरीके का माहौल बना हुआ है। तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि 2022 विधानसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में राजनेताओं की अदला बदली उठक पटक स्टार्ट हो चुकी है और उसी बीच हरक सिंह रावत की एक बड़ी खबर आती है कि वो अपनी उनको बीजेपी ने निष्कासित कर दिया है, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, वो तो सही था, सब सही है अपनी अपनी जगह पर तो सब सही है, लेकिन जो काम अच्छा करते है वो अच्छा है, जो काम ही नहीं करता उसको कौन वोट देगा, यही है ना। और यहाँ अदला बदली तो सब नेताओं की होती रहती है, जो भी नेता है अदला बदली करते ही रहता है, कोई कभी कोई आया कभी कोई आया, जो अच्छा काम करेगा वही अच्छा है।
आ, तो आपको क्या लगता है कि हरक सिंह रावत की अदला बदली से कांग्रेस में शामिल होने से क्या राजनीति में फर्क पहुंचेगा?
नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो नेता और आएगा वो अच्छा ही काम करेगा, यही है।
तो आपको क्या लगता है कि 2022 विधानसभा चुनाव में हरक सिंह रावत का ये पहलू आम जनता पर क्या असर डालेगा कि आपका बीजेपी से कांग्रेस में वोट डालने का फैसला बदलेगा या कांग्रेस से बीजेपी में?
बीजेपी सही है अपनी जगह पर, वो काम सही कर रही है, जितना काम कर रही है ना यहाँ पर हमने देखा है काम होया गया, बीजेपी ने बहुत काम किया है, हर जगह काम अच्छा कर रही है बीजेपी।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।